हेलो दोस्तो सरकारी जोब खोर आप सभी का स्वागत है दोस्तो कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं कि आप लोग बढ़ियां होंगे दोस्तो बिहार SSC 2021 में आई नई भरती के बारे में आज हम चर्चा करेंगे बहुत बड़ी खुस ख़बरी है जिसमें इंटर अस्तरी चोबी लेकर जरूर दबा दिजेगा तथा नोटिफिकेशन को ओल कर लिजेगा तो चलिए दोस्तो सुरू करते हैं बीना टेम बेस्ट किये हुए दोसरी इंटर अस्तर ये वह तिर्थी ग्रिजूट अस्तर ये प्रिक्षा का विग्यापन अगले हपता में जो है आने की संभाव अगले हपता में आएगा तो चलिए देखते हैं इसमें क्या है दुट्य इंटर अस्तर ही प्रिक्षा और तीरती ग्रिजूट अस्तर ही प्रिक्षा के लिए बीससी अगले सब्था विग्यापन जारी करेगा इन दोनों प्रिक्षाओं के माध्यम से लगवग चार हजार पदों पर न्युक्ति होगी इंटर अस्तर ही प्रिक्षा के लिए अब लगवग एक दर्जन से अधिक भी भागू से इंटर सहायक लिपिक आसु लिपिक निम्न बर्गिय लिपिक तो साराज भासा निर्देशाल है कि 2444 पदों की न्युक्ति के लिए रिक्षा आई है आ प्रस्टू लेवल पर 26-49 पदों पर वेकंसी आने वाली है और तर्था इंटर अस्तरीय को सफ़िए पर पर वेकंसी आने वाले हैं तो चलिए देखते हैं इंटरेस्तरिये में कितना भेकेंसी, कौन कौन पद पर कितना भेकेंसी आने वाला है, तो दुर्य इंटरेस्तिय प्रिक्षा में संभवित रिखतियों की संखिया, स्रम संसाधन विभाग में स्वल्ला पद, जो आसूली पीक के लिए पडियावरन, 1 एभम जलवाईू पडिवर्तन में आसुलपीक के लिए 12 पद मंत्री मंडल सचिवाला राजबहासा सहायक राजबहासा अनुदिशक के लिए 1 पद इसके बाद जो है स्वास्थ विभाग में फैलेडिया अनिरिक्षन के लिए 89 पद मंत्री मंदल सची वाला राज भासा के लिए अनुदेश के लिए साथ पद श्रम संसाधन विभाग में निम्न वर्गिये लिपिक के लिए चोबन पद मंत्री मंदल सची वाला राज भासा टंकन सा लिपिक के लिए चार पद आयोजन निदेशाला गिरी विभाग में वर्ग संब्सें सबसे ज्यादा कि जो है यही है नगर विकास सभ आवास वास विभाग में तो इसमें जो है आप सबसे बाया दोटर आता है क्या क्या होने वाला है इसमें सबसे पहले जो आपका PT होगा प्रारामीग प्रिक्षा जिसको करते हैं वो पास होने के बाद जो है मेंस होगा मेन इकजाम होगा जिसको मुख्य प्रिक्षा करते हैं उसके बाद जो है फिजीकल वाले पर फिजीकल होगा इंटरस्टरी का बात हम कर रहे हैं दरगर्जियो टेस्ट दोनों का है फिजीकल वाले पर फिजीकल होगा तथा टैपिंग वाले पर जहां जो टैपिंग वाले पोस्ट पर है उस पर टैपिंग होगा इतना सारा प्रोसेस होने के बाद जो उसके बाद जो है पिछले भेकेंसी में जो है कितना फॉर्म फिलप हुआ था तो पिछले भेकेंस प्रिक्षाओं में जो है नुभब को ध्यार्म रखते हुए तिर्तिय ग्रिज्योट वस्तरिय प्रिक्षा में 4-5 लाग आने की संभावना लेकिन 4-5 लाग कर रहा है हम अगले बार जो आया था लगभग 18 लाग क्या सपास फॉर्म लगभग फिलप हुआ था तो यह सारा वेकेंसी है दोस्तों आप पूरी त्यारी से कीजिए जिसमें आपका पीटी जो होगा इंटरस्तरिय का उसमें आपको 50 मार्क का रीजिनिंग पचास मार्क का आपको जो है 1500 मार्क का होगा जिसमें थोरा भूल रहे हैं 1500 मार्क का एक्जाम होगा जिसमें 50 मार्क रीजिनिंग उसके बद पच और जीके जीएस मिला के मैं आथ रीजिनिंग साइन्स साजी के जियस मिला के जो है डेर सो मारकों का तो है टोटल एकजाम होने वाला है तो दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद